सवाल यह है कि लोकसभा चुनाव के दिन जब रिजल्ट आ रहे थे तो उसी दिन आपको रिजल्ट घोषित किए जाने की क्या जरूरत थी? बहुत सारे ऐसे सवाल हैं, NTA की ओर से जवाब नहीं दिया गया है।
मैम वो ठीक बात है।
विवेक ठाकुर जी हमारे साथ फाउंडर और एमडी जुड़े हुए हैं Scholars Den, और आप खड़गपुर आईआईटी से आपने पढ़ाई की है। विवेक ठाकुर जी, आपसे सीधा सा सवाल, बच्चों के जहन में जो सवाल है हमने रिपोर्ट में दिखा दी है, तत्काल सलाह क्या देंगे सरकार को, क्या कदम तुरंत उठाए जाने चाहिए ताकि लोगों को राहत मिल सके और एक पारदर्शिता जिसकी बात बार बार सरकार की ओर से की जा रही है वो कायम रह सके।
चित्रा जी, जैसे अभी आपने कहा लोकसभा चुनाव की बात करी, तो 4 जून को लोकसभा चुनाव में दो दो लोगों का एग्जाम था, एक सरकार का एग्जाम था और एक NEET के बच्चों का एग्जाम था। दोनों का रिजल्ट एक साथ आया। आप तस्वीर को समझिए क्या है कि एक एग्जाम था 543 नंबर का। ये बातें मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कॉमन जो लोग हैं उन डोमेन तक ये बात पहुंच नहीं पा रही है कि ये हंगामा क्यों, इन बच्चों की पीड़ा लोग नहीं समझ पा रहे हैं। मान लीजिए सरकार की 543 में उनसे कहा गया था कि 272 लाओगे तो पास हो जाओगे। एग्जाम का रिजल्ट आने के बाद उन्हें बताया जाए कि नहीं साहब आपको तो 320 चाहिए थे। एग्जैक्टली यही दर्द है इन बच्चों का। आप इनसे पूछिए कि इन बच्चों का एग्जाम 720 नंबर का था, जब ये बच्चे उस एग्जाम में 650 660 ले आए और इन्हें श्योरिटी थी कि इतने नंबर पे हमें एक अच्छा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा, तो इन्हें इनके पैर के नीचे जमीन निकल गई।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
इन्हें पता चलता है नहीं साहब आप 650 पे भी नहीं कर सकते हैं। तो ये जो बच्चों का दर्द है इसको इस आंकड़ों से समझिए कि अगर मोदी जी के साथ, धर्मेंद्र प्रधान जी के साथ जो क्लीन चिट दे रहे हैं NTA को, अगर उनके साथ ये होता कि नहीं साहब आप 290 लाए, आपकी सरकार नहीं बन पाई, आपको 290 से नहीं काम चलेगा, 320 चाहिए। पहली बात। दूसरा मैं कहना चाहता हूं कि देखिए NTA का ट्रैक रिकॉर्ड अगर आप उठा के देखिएगा पिछले 3-4 साल से हर साल डाउटफुल है, और इस डाउट को क्लियर गवर्नमेंट को करना है, हमें नहीं करना है।
बिल्कुल।
हमसे एविडेंस मांगा जा रहा है, बच्चों से एविडेंस मांगा जा रहा है कि लीक नहीं हुआ, आप एविडेंस दीजिए। साहब सिस्टम आपका है, चला आप रहे हैं, तो एविडेंस आप ढूंढिए ना। जब पूरा वर्ल्ड इस बात पे सस्पिशन रेज कर रहा है कि 720 नंबर दो बच्चों के आए थे पिछले बार, इस बार 67 बच्चों के आए हैं।
बिल्कुल।
यहां तक कि मैं आपको बताऊं, आप अगर चित्रा जी अगर एक टीचर हो तो आपको पता है कि आपका बच्चा कौन टॉप करने वाला है, किसका क्या पोटेंशियल है। आप देश के तमाम कोचिंग इंस्टीट्यूशंस की वेबसाइट को जाके देखिए, 5 मई को एग्जाम हुआ है, 7 तारीख को, 8 तारीख को, 9 तारीख को प्रेडिक्टेड टॉपर्स में लिस्ट बता रहे हैं 5। कोटा का एक बड़ा इंस्टीट्यूट है, कहता है कि 5 बच्चे 720 में 720 लाने वाले हैं।
बिल्कुल।
जब रिजल्ट आ रहा है तो 26 की लिस्ट है। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़े लेवल पे धांधली है, ये पूरा देश कह रहा है। और आप कान बंद करने के बजाय आपका सिस्टम है ना, आप सीबीआई को लगाइए, ईडी को लगाइए, आज कहां है वो?
हम्म
आज जब देश के 25 लाख बच्चों की बात है, और मैं सर को करेक्ट करना चाहूंगा कि ये इतना बड़ा एग्जाम नहीं है कि आप कह रहे हैं कि इसमें पेरेंट्स दोषी है, इसमें कोचिंग इंस्टीट्यूशन दोषी है, बच्चे दोषी हैं, बहुत करियर ऑप्शंस है। अभी आज से 10 दिन पहले आप पता करिए, चाइना में 1 करोड़ 30 लाख बच्चों ने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, वहां तो धांधली नहीं होती है, वहां तो एक बार क्वेश्चन नहीं उठा, यहां हर साल क्वेश्चन उठ रहा है। NTA as an agency is a big failure. 2017 में एजेंसी फॉर्म हुई है, इसमें एकेडमिशियंस नहीं है। मैं कहना चाहूंगा कि आपने जो लीपा पोती के लिए जो पैनल भी बनाया है उसमें यूपीएससी का चेयरमैन रखे हैं, आप ब्यूरोक्रेट्स को क्रॉस इन्वेस्टिगेट करने के लिए ब्यूरोक्रेट्स का पैनल बना रहे हैं, तो पूरी लीपा पोती होगी।
हम्म
आप आईआईटी के प्रोफेसर लीजिए, आप एम्स के डॉक्टर्स लीजिए, आप एम्स के डायरेक्टर को लीजिए, आप पैनल बनाइए, आप थोरो चेकिंग करिए।
बिल्कुल।
क्योंकि अभी मैं बच्चों से बात कर रहा था, ये बच्चे जो यहाँ बैठे हैं कहीं से आप पूछेंगे तो आप बताएंगे इनको एग्जाम से, यहां बच्चे बैठे हैं बताएंगे, एग्जाम से 2 घंटे पहले, 2 दिन पहले ऑफर्स मिले हैं इन्हें।
कि आप पांच लाख रुपए दीजिएगा तो दो घंटे पहले पेपर मिल जाएगा, आप दो दिन पहले चाहते हैं तो पच्चीस लाख रुपए देने पड़ेंगे। ये काफी हद तक बच्चों को पता है। ये गवर्नमेंट का काम है, आप इन्वेस्टिगेट करिए, आप सारी एजेंसीज को लगाइए, हमसे क्यों आप पूछ रहे हैं एविडेंस?
ठीक है, ठीक है, विवेक जी को जोड़ना चाह रहे हैं, उसके बाद मैं अगला सवाल लेती हूँ जल्दी से।
चित्रा जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये बार बार कह रहे हैं कि छात्रों को धैर्य रखने के लिए, मेरा सवाल ये है कि बच्चों को इतनी मेहनत करके परीक्षा देने के बाद हर बार इतनी बड़ी परीक्षाएं क्यों देनी पड़ती है? सिस्टम पे बहुत बड़ा सवाल ये है कि आप पिछले सात सालों में उठा के देखिए कौन सा ऐसा साल है जिस साल Supreme Court में हाई कोर्ट में केसेस नहीं गए हैं। सरकार को इस बात पे चेतना चाहिए कि जरूर सिस्टम में कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। आपने जो एजेंसी बनाई है NTA के डेडिकेटेड, उस पर विश्वसनीयता आज तक कायम नहीं हो पाई है। आप इनिशिएटिव लेके स्ट्रक्चरल चेंज कीजिए। आप बच्चों से बार बार क्यों कह रहे हैं पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए? बच्चा एग्जाम दे, तैयारी करे, उसके बाद जब रिजल्ट सही नहीं है, रिजल्ट डाउटफुल हो, फिर उसके लिए वो कोर्ट पे लड़ाई लड़े। बच्चे बच्चे आप कह रहे हैं कि बच्चों को भड़काया जा रहा है, आपको लगता है कि जो बच्चे सड़क पे उतर के प्रदर्शन कर रहे हैं वो खराब है, जो बच्चे घर में रह के घुट घुट के मर रहे हैं वो कितना खराब है? ये बच्चे आज यहाँ पे आए हैं, आप सोचिए वो भी वायलेंस है।
ठाकुर जी, मैं मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ। चित्रा जी चित्रा जी।
गांधी जी की, हम गांधी जी के देश में वो बड़ा वायलेंस है कि बच्चे चुपचाप किससे कहे बच्चे, अगर कोचिंग इंस्टीट्यूशंस के टीचर आगे आ रहे हैं मुझ जैसे टीचर्स बच्चों के दर्द लेके, तो आप कह रहे हैं कि ये भड़का रहे हैं लोगों को, हम चुप हो जाएं।
ठीक है, हाँ। हाँ, अमिताभ जी जल्दी से, फिर मैं आ रही हूँ, आप लोगों को खड़े किए जा रहे हैं जल्दी से सर।
छोटा सा फैक्ट आपको ऐड करना चाहूंगा, आप सुनेंगे तो हैरत में पड़ जाएंगी।
हाँ, हम्म
सात सौ बीस के एग्जाम में आप बताइए चित्रा जी, एक बच्चा मैक्सिमम कितने नंबर ला सकता है? सात सौ बीस।
हम्म
सात सौ बीस लाने पे भी जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं इनका ड्रीम कॉलेज सबका क्या है? एम्स दिल्ली। आप एग्री करेंगे मैम? सात सौ बीस में सात सौ बीस लाने पे बच्चे को एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा है, वो क्या करेगा? क्या सात सौ पच्चीस नंबर लाएगा?
हम्म
सात सौ तीस नंबर लाएगा? आप बताइए बच्चों के साथ कितना बड़ा इनजस्टिस है कि सात सौ बीस एक पेपर में फुल मार्क्स लाने के बाद, पिछले बार फुल मार्क्स आने वाले दो बच्चे थे मैम, सात सौ बीस से ज्यादा बच्चा क्या लाएगा?
लेकिन सरकार ये जो भरोसा दे रही है, धर्मेंद्र प्रधान ने खुद भी छात्रों से मुलाकात करके भरोसा दिया है, क्या उस पर यकीन नहीं हो रहा है? और अगर नहीं हो रहा है तो क्यों, क्या वजह है इसके पीछे की?
मैम वजह यह है ना कि NTA हर बार एक झूठ का पुलिंदा लेके सामने कर देता है। बच्चे पूछिए इनसे, क्या पता है सारे बवाल पे उनका क्या क्लैरिफिकेशन आया है कि चूंकि तीन लाख बच्चे ज्यादा इस बार बैठे थे इसलिए मार्क्स में चेंज आ गया। मैम तीन।
ठीक है।